विद्यार्थियों, स्वागत है आपका हमारे चैनल yoga education India में। विद्यार्थियों, इस वीडियो के माध्यम से सूत्रों के अनुसार हम समझेंगे मन को कैसे स्थिर करें और निर्बीज समाधि के बारे में भी समझ सकेंगे। तो ये विद्यार्थियों पार्ट एट नंबर का वीडियो है जो कि समाधिपाद से ही है। तो आइए क्रम के अनुसार ही हम आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम सूत्र को समझते हैं और ध्यान से आप सभी इसको सुनेंगे और देखेंगे और अच्छे से समझेंगे। विशोका व ज्योतिषमती, विशोका व ज्योतिषमती। अब इसका अर्थ समझते हैं। वा वा माने अथवा, इसके अतिरिक्त, इसके अतिरिक्त विशोका यानी शोक रहित, जिसमें कोई शोक ना हो वही विशोका। ज्योतिषमती, ज्योतिषमती का अर्थ है ज्योतिषमती यानी प्रकाश वाली वृत्ति, ज्योतिषमती प्रकाश या प्रकाश वाली वृत्ति मन को स्थिर करने वाली होती है। उनके अतिरिक्त जो मैंने पिछले वीडियो बना रखे हैं उनके अतिरिक्त और क्रम से ही, क्योंकि एक सारे सूत्र एक, जो योग दर्शन के सारे सूत्र एक दूसरे से बंधे हुए हैं, तो क्रम से देखेंगे तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो उनके अतिरिक्त, इसके अतिरिक्त जो पहले पिछले मैंने पहले बता चुकी हूं मैं पिछले वाले वीडियो में, शोक रहित प्रकाश वाली वृत्ति मन को स्थिर करने वाली होती है। तो थोड़ा सा और समझ लें। जैसे विषयवती प्रवृत्ति, जैसे विषयवती प्रवृत्ति मन को स्थिर कर देती है, उसी प्रकार विषयवती से पहले वाला सूत्र है, उसी प्रकार विशोका यानी शोक रहित नामक प्रवृत्ति भी मन को स्थिर कर देती है। थोड़ा सा और समझते हैं। हृदय कमल हत पदम यानी हृदय कमल में मन को स्थिर करके चित्त की एकाग्रता सध जाती है। जैसे भी उसमें बताया गया था पिछले वाले सूत्र में विषयवती में कि बताया गया था कि नाकसाग्र प्रवृत्ति के, के नासाग्र, जिह्वाग्र, जिह्वा मध्य आदि प्रकार के जो पांच स्थान पर माने गए थे, वहां मन को एकाग्र करने से मन स्थिर हो जाता है। इसी प्रकार विषय का वृत्त में भी, ये थोड़ा मैंने आपको समझने के लिए बताया है और पिछले वीडियो जरूर देखें ताकि अच्छे समझ में आए। इसी प्रकार हृदय कमल यानी हतपदम में मन को स्थिर करके चित्त की एकाग्रता सध जाती है। प्रारंभ में रजोगुण और तमोगुण से उद्भूत जो शोक, मोह आदि विकार हैं, उनका निराकरण कर लेने, प्रारंभ से उन, उनका निराकरण कर लेने और अज्ञान अंधकार दूर करने के लिए ज्ञान रूपी दीपक जला लेने से सतोगुण प्रधान निर्मल निर्मल वृत्ति का आविर्भाव होता है।
कैसे होता है? उनका निराकरण, जो विकार हैं, उनका निराकरण कर लेने और अज्ञान अंधकार दूर करने के लिए ज्ञान रूपी दीपक जला लेने से सतोगुण प्रधान निर्मल वृत्त का आविर्भाव होता है, उससे मन स्थिरता को प्राप्त करता है। आइए थोड़ा सा मैं और समझा दूँ इसके बारे में, हृदय कमल हत पदम यानी हत पदम के इसके अभ्यास के लिए इस स्थिति को समझ लेना आवश्यक है। थोड़ा सा मैं और समझा दूँ कि हृदय स्थान में कमल सदृश एक सूक्ष्म ग्रंथ है। ये आप, ये आपको समझने के लिए मैं बता रही हूँ। उसमें हत पदम, उसे हत पदम कहते हैं। जो हृदय स्थान में कमल सदृश एक सूक्ष्म ग्रंथ है, उसे हत पदम कहते हैं। यह आठ पंखुड़ियों वाला अष्ट कमल है। यह आठ पंखुड़ियों वाला अष्ट कमल है, जिसका मुख नीचे और जड़ें ऊपर की ओर हैं तथा पंखुड़ियाँ बंद हैं। जब प्राणायाम का अभ्यास लंबे समय तक किया जाता है, तब इस अधोमुखी हृदय कमल का मुख ऊर्ध्वमुखी हो जाता है, यानी ऊपर की ओर हो जाता है और ये पंखुड़ियाँ खुल जाती हैं। तो इसी तरह ये चित्त निर्मल हो जाता है। तो विद्यार्थियों, आशा करते हैं कि आपके समझ में आ गया होगा विशोका व ज्योतिष्मती के बारे में। तो आइए आगे अगले सूत्र पर पढ़ते हैं। वीत राग, वीत राग विषयम व चित्तम, ये थर्टी से थर्टी सेवन नंबर का सूत्र है। ये भी मन को स्थिरता के लिए ही उपाय बताया गया है इसी, इस सूत्र के माध्यम से भी। चलिए सूत्र की तरफ़ बढ़ते हैं। वीत राग विषयम व चित्तम, थर्टी, थर्टी सेवन नंबर का सूत्र है। वा माने अथवा, क्रम से ही चल रहा है ना। वा माने अथवा वीत राग विषयम, वीत राग पुरुषों का विषय करने वाला। कौन से? वीत राग पुरुषों का विषय करने वाला चित्तम यानी चित्त भी स्थिर हो जाता है। वीत राग पुरुषों, पुरुषों का विषय करने वाला चित्त भी स्थिर हो जाता है। कैसे हो जाता है ये जानते हैं। जिनके राग द्वेष विनष्ट हो चुके हैं, वीत राग पुरुषों के बारे में बात चल रही है यहाँ पर। जिनके राग द्वेष विनष्ट हो चुके हैं, ऐसे योगियों को ध्येय बनाकर, यानी ध्येय बनाकर अपना भाव वैसा ही बना करके अभ्यास करने वाला चित्त भी स्थिरता को प्राप्त कर लेता है। थोड़ा सा और इसमें मैं समझा दूँ, और ये आप साथ साथ नोट भी करते चलेंगे। इस, इसका भावार्थ क्या है ये भी समझ लें आप कि जैसे कि एग्जाम्पल जान लें कि सुखदेव जैसे वीतराग संतों का लक्ष्य यानी आदर्श मानकर अपनी मना स्थिति भी उन्हीं की तरह बना लेने से उन्हीं की तरह अनुभूतियाँ होने लगती हैं।
इस अभ्यास में मात्र इतना कहना पर्याप्त नहीं है विद्यार्थियों की इस योगी का चित्त कितना निर्मल है। यह पर्याप्त नहीं है कि इस योगी का चित्त कितना निर्मल है, वरन हमें क्या करना चाहिए, यह सोचना चाहिए कि निर्मल चित्त, जो निर्मल चित्त होकर इन्हें सांसारिक पदार्थ कैसे लगते होंगे। हमें ये सोचना चाहिए कि जो वीतराग पुरुष हैं उनको यह सोचना कि निर्मल चित्त होकर उन्हें, इन्हें सांसारिक पदार्थ कैसे लगते होंगे, यानी वैसा हम खुद बने। इस अनुभव की भावना अपने अंदर भी करने से अपना चित्त भी उस योगी की चित्त की स्थिति में ही पहुँच जाता है। तो ऐसी साधना करने से भी चित्त निर्मल और स्थिर स्थिर हो जाता है। तो ये हमने जाना वीतराग विषयम व चित्तम के बारे में विस्तार से। अब आइए अगले सूत्र की तरफ़ बढ़ते हैं। स्वप्न निद्रा अज्ञान आलंबन वाह, थर्टी एट नंबर का सूत्र है ये। तो सबसे पहले अर्थ समझते हैं। वह मिस अथवा, ध्यान दीजिए सारे सूत्र में वह सबसे पहले लिखा अथवा, अथवा ज़रूर है, इस क्रम से ही हम समझेंगे तभी समझ में आएगा। वह माने अथवा स्वप्न निद्रा अज्ञान आलंबन, जो चित्त जो चित्त स्वप्न एवं निद्रा के ज्ञान का आलंबन करने वाला यानी आश्रय लेने वाला है, वह भी स्थिर हो सकता है। जो चित्त स्वप्न एवं निद्रा के ज्ञान का अवलंबन करने वाला यानी आश्रय लेने वाला है, वह भी स्थिर हो सकता है। इसका इस सूत्र का ये अर्थ हुआ। अब कैसे हो सकता है तो आइए विस्तार से समझते हैं। कई बार विद्यार्थियों, कई बार ऐसा होता है कि स्वप्न में जो अलौकिक पदार्थ देखे जाते हैं, जो स्वप्न में हम देखते हैं, उनमें भी चित्त को बहुत आनंद होता है। कई बार ऐसा जाग, जागृत अवस्था में भी नहीं हो पाता है जैसा कि स्वप्न में हो जाता है। संसार को स्वप्नवत क्षण भंगुर, संसार को स्वप्नवत क्षण भंगुर देखने तथा इसकी नश्वरता के भाव को दृढ़ करने से लौकिक वासनाओं एवं तृष्णाओं की व्यर्थता समझ में आती है, जिससे मन चित्त स्थिर हो जाता है। जब हम स्वप्न देखते हैं तो उसके बाद जागते हैं ना, तो उसके बाद समझते हैं उसको।
तो उसी के अनुसार हम समझते हैं कि संसार को स्वप्नवत स्वप्नवत जैसा क्षण भंगुर देखने मतलब जैसे स्वप्न आते हैं वैसे ही क्षण भंगुर देखने तथा इसकी नश्वरता के भाव, ये समझना चाहिए कि ये सब तो नश्वर है कि भाव को दृढ़ करने से लौकिक वासनाओं एवं तृष्णाओं, इच्छाओं की व्यर्थता समझ में आती है, जिससे मन चित्त स्थिर हो जाता है। अब आइए स्वप्न और निद्रा है ना तो अब निद्रा के बारे में थोड़ा समझते हैं। निद्रा के आश्रय का एक अर्थ है विद्यार्थियों की यह भी हो सकता है कि प्रगाढ़ निद्रा निद्रा के आश्रय का एक अर्थ यह भी हो सकता है कि प्रगाढ़ निद्रा में स्वप्न की स्थिति नहीं रहती है। जब गाढ़ी निद्रा होती है, उसमें सुख दुख से रहित स्थिति में चित्त की वृत्तियों के अभाव का ज्ञान होता है। किसी अन्य पदार्थ, किसी अन्य पदार्थ की प्रतीत नहीं होती। ऐसे उस ज्ञान यानी अनुभव को अंतःकरण में स्थित करने में चित्त स्थिर हो जाता है। जब ये इसके बारे में जब हम सोचते हैं, ऐसी प्रक्रिया आती है, इसी के अनुसार किसी अन्य पदार्थ की प्रतीत नहीं होती है, यानी कब होती कब, कैसे होता है? वृत्तियों के अभाव का ज्ञान होता है। जब वृत्तियों का ज्ञान वृत्तियों के अभाव का ज्ञान होता है, तब किसी अन्य पदार्थ की प्रतीत नहीं होती है। ऐसे उस ज्ञान यानी अनुभव अनुभव को अंतःकरण में स्थित करने में चित्त स्थिर हो जाता है। तो इस प्रकार चित्त, मन या चित्त स्थिर हो जाता स्वप्न निद्रा के अनुसार। थोड़ा सा और समझ लें विद्यार्थियों कि इस स्वप्न और निद्रा के आश्रय का एक अर्थ यह भी हो सकता है कि स्वप्न, ध्यान से समझेंगे, स्वप्न और सुसुप्ता में जागृत विषय का ज्ञान एवं इंद्रियों का चांचल्य नष्ट प्राय हो जाता है। इसी प्रकार ज्ञान का आश्रय लेने बाह्य वृत्तियाँ नष्ट हो जाती हैं और चित्त स्थिर हो जाता है। और और भी इससे ज़्यादा समझना चाहते हैं तो इससे पहले पिछले इससे पहले भी मैंने वीडियो इस पर बना रखा है तो उसको भी देखें ताकि और भी अच्छे समझ लें। तो विद्यार्थियों चलते हैं आगे, अगले सूत्र पर हम बढ़ते हैं। थर्टी नाइन नंबर का सूत्र है। यह भी मन स्थिर करने के ही उपाय है, अभिरुचि के अनुसार ध्यान करना। तो विद्यार्थियों, यथा अभिमत ध्यानाद्वा, यथा अभिमत ध्यानाद्वा, थर्टी नाइन नंबर का सूत्र है, जो कि जैसे कि मैंने अभी बताया आपको। वाह, देखिए इसमें भी वाह है, वाह यानी अथवा, यथाभिमत ध्यानात्, जिसका जैसा अभिमत हो उसके ध्यान से मन स्थिर हो जाता है। इसका अर्थ क्या हुआ? जिसका जैसा अभिमत हो उसके ध्यान से मन स्थिर हो जाता है। इस सूत्र में क्या संकेत बताया गया विद्यार्थियों, ये समझे कि चौतीसवें सूत्र यानी थर्टी फोर नंबर का सूत्र जो मैंने पिछले वीडियो में बता रखा है, से यहाँ तक जो थर्टी फोर नंबर से स्टार्ट हुआ यहाँ तक निरंतर वाह, जो मैंने अभी बताया वाह यानी वाह, वाह शब्द आया ना, शब्द द्वारा चित्त को स्थिर करने के वैकल्पिक उपाय बताए गए हैं, ठीक। और उनमें से जिसको जो उपाय अनुकूल लगे, जो उपाय अनुकूल लगे उसका अभ्यास करके चित्त को स्थिर करें। किंतु यहाँ ध्यान दें विद्यार्थियों, किंतु यदि उन उपायों में से कोई उपाय अनुकूल ना हो, यानी साधक के अनुकूल, तो साधक अपनी इच्छा से चयनित अथवा अपने निर्धारित इष्ट देव के स्वरूप का ध्यान करने का अभ्यास करे। इससे भी मन स्थिर हो सकता है। थोड़ा सा और समझ लें विद्यार्थियों, चित्त को स्थिर करने के लिए मन को किसी स्थूल स्थूल मूर्ति में एकाग्र करना चाहिए, जो जो साधक को बहुत प्रिय हो। वह मूर्ति किसी देवता, गुरु, माता, पिता किसी की भी हो सकती है। स्थूल पदार्थ जैसे मूर्ति या चित्र आदि प्रकार के जो होते हैं में मन एकाग्र हो जाता है और निरंतर अभ्यास से वह सतत स्थिर बना रहता है। तो ये आपके समझ में अवश्य आ गया होगा। अब ये अगले सूत्र की तरफ बढ़ते हैं, फोर्टी नंबर के सूत्र का। परमाणु, परमाणु परम महत्वांतः, परमाणु परम महत्वांत अस्य वशीकारः। तो आइए इसका अर्थ समझते हैं। परमाणु परम महत्वांतः, इसका अर्थ क्या हुआ? परमाणु से परम महत्व पर्यंत, परमाणु से परम महत्व पर्यंत, अस्य ने इस यानी स्थिर चित्त, इस, इस मतलब स्थिर चित्त का वशीकरण माने वशीकरण करना सरल होता है। परमाणु से परम महत्व पर्यंत इस स्थिर चित्त का वशीकरण करना सरल होता है। कैसे? अब आगे समझते हैं। पूर्व में वर्णित, जो पहले ही वर्णन किया जा चुका है, उपायों से मन इतना स्थिर और एकाग्र हो जाता है कि वह नियंत्रित हो जाता है।
तदुपरांत यानी उसके बाद ऐसी स्थित हो जाती है कि लघु से लघु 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 से लघु परमाणु से लेकर अंतरिक्ष पर्यंत किसी भी तत्व में मन को लगाने की इच्छा करें तो वह चंचलता छोड़कर सहज ही लग जाता है। इसका अर्थ ये हुआ फोर्टी नंबर के सूत्र का। अब आइए अगले सूत्र पर पढ़ते हैं। फोर्टी वन नंबर के सूत्र का। क्षीण वृत्ते अभिजातस्येव, क्षीण वृत्ते अभिजातस्येव मणे मणे गृहे गृही त्रे त्रिग्रहण ग्रहेषु मणे गृही त्रिग्रहण ग्रहेषु ततस्थ तय जनता समा समापति। क्षीण वृत्तेर अभिजातस्य मणे ग्रहण त्रिग्रहण ग्रहेषु ततस्थ तदा अजंता समापति समापति। ही क्षीण वृत्ति माने जिसकी सभी बाह्य वृत्तियाँ, जो बाहरी वृत्तियाँ हैं, क्षीणता को प्राप्त हो चुकी हैं, ऐसे ऐसे मणे इव अभिजातस्य, इसका अर्थ क्या हुआ? स्फटिक मणि सदृश निर्मल चित्त का गृही त्रिग्रहण ग्रहेसु, इसका अर्थ क्या हुआ? गृहता यानी आत्मा या पुरुष, गृहता जो ग्रहण करने वाला आत्मा कहो इसको या पुरुष कहो, दोनों कह सकते हैं। ग्रहण, ग्रहण यानी अंतःकरण और इंद्रियाँ, ग्रह ग्राह्य ग्रहण करने जो ग्रहण किया जाता है वो पंचभूत एवं इनके विषय, जो पंचभूत हैं उनके विषय में तदस्थ दय जनता, इसका अर्थ क्या हुआ? स्थित होना और तदाकार हो जाना ही समापत्ति यानी संप्रज्ञात समाधि कहलाती है। विद्यार्थियों विद्यार्थियों जिसकी सभी बाह्य वृत्तियाँ क्षीणता को प्राप्त हो चुकी हैं, ऐसे स्फटिक मणि सदृश निर्मल चित्त का गृहता ग्रहण, गृहता यानी आत्मा, आत्मा या पुरुष, ग्रहण यानी अंतःकरण और इंद्रियों के द्वारा ग्रह जो पंचभूत एवं इनके विषय हैं में स्थित होना और तदाकार हो जाना ही संप्रज्ञात समाधि कहलाती है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है संप्रज्ञात समाधि का, इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन बन के तैयार हो सकते हैं।
यह भी विद्यार्थियों सभी उपायों से जो पिछ, पिछले मैंने बता जो पहले जो मैंने बता बता रखा है सभी उपायों से चित्त पर अधिकार हो जाता है और चित्त निर्मल होकर समाधि की क्षमता प्राप्त हो जाती है। उसके बाद संप्रज्ञात और निर्बीज समाधि की स्थिति क्रमशः कैसे प्राप्त होगी, इस सूत्र के अनुसार हम समझ समझेंगे। तो आइए थोड़ा मैं और समझा दूँ इसके बारे में। निरंतर पूर्व वर्णित अभ्यास करते करते जब मन रजोगुणी और तमोगुणी वृत्तियाँ क्षीण हो जाती हैं, तब साधक में मात्र सतोगुणी ही शेष रह जाता है। उसका चित्त स्फटिक मणि मणि अथवा शीशे की तरह स्वच्छ हो जाता है। इसी तरह एकाग्र और स्थित, स्थिर चित्त होकर, इसी तरह एकाग्र और स्थिर चित्त होकर जब सतोगुणी वृत्तियों के संपर्क में आता है, तब ये एक एग्ज़ाम्पल है और ये इसी तरह एकाग्र और स्थिर चित्त होकर जब सतोगुणी वृत्तियों के संपर्क में आता है, तब वह भी सत्व गुण से ओतप्रोत भाषित होता है। जैसे मन, इंद्रिय, आत्मा और बाह्य विषय भी सत्व में स्थित हो जाने से सत्व प्रधान होते हैं। सत्व गुण में तदाकार और तन्मय हो जाने से जो निर्विकार स्थित प्राप्त होती है, उसे ही समापत्ति स्थित या संप्रज्ञात समाधि कहा जाता है। तो आशा करते हैं कि आपके समझ में अवश्य आ गया होगा। आशा करते हैं विद्यार्थियों आपके समझ में अच्छे से आ गया हो, होगा और जहाँ कहीं भी ना आया होगा कमेंट बॉक्स में शेयर करें, करना, मैं आपको फिर से समझा दूँगी। तो विद्यार्थियों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप नए हैं तो। अगर लगातार देख रहे हैं तो आपका धन्यवाद विद्यार्थियों। और इसी तरह मैं क्रम से वीडियो बनाती रहूँगी। और हाँ, दोस्तों को भी शेयर करना मत भूलना।